Hello everyone, welcome to Scoreshala. आज हम देखने जा रहे हैं class 9 history का बड़ा ही इंटरेस्टिंग चैप्टर जो है Forest Society and Colonialism. तो सर हम हमारी Forest Society को देखेंगे विथ Colonialism की, सर उसके ऊपर Colonialism का क्या इंपैक्ट था, और साथ ही साथ आज जो हम टॉपिक डिस्कस करने जा रहे हैं वो है how are the lives of people affected. तो जब हमने बात करी थी लास्ट वीडियो में साइंटिफिक फॉरेस्ट्री की, तो हमने समझा था कि सर साइंटिफिक फॉरेस्ट्री क्या होता है। साइंटिफिक फॉरेस्ट्री एक ऐसा कॉन्सेप्ट होता है जिसके अंदर जो लैंड होता है ना, जो लार्ज लैंड्स होते हैं उनको क्लियर कर दिया जाता है और वहां पे पर्टिकुलर टाइप ऑफ ट्रीज को ग्रो किया जाता है, उन्हें मैनेज किया जाता है। तो ऐसे में सर जब है ना ऐसा प्लांटेशन हो रहा होगा, जब ऐसी फॉरेस्ट्री को फॉलो कर रहा होगा, तो सर ऐसे में हम क्या करते थे, हम जो ब्रिटिशर्स जो थे ना उनके एक रूल को देखा करते थे। उस रूल का नाम यही था कि सर जो इंडियंस है ना, Indians were not allowed in forest. तो सर जो फॉरेस्ट है उनके अंदर इंडियंस जो थे वो अलाउड नहीं थे, उनको रिजर्व फॉरेस्ट बना दिया गया था और सर रिजर्व फॉरेस्ट के अंदर इंडियंस नहीं जा सकते थे। तो ऐसे में सर इन लॉज से, इन रूल से जो हम देखते आए हैं कि सर जो ब्रिटिशर्स है उन्होंने हमें एक्सप्लॉइट किया है, उन रूल्स के बारे में हम ये देखेंगे कि सर आखिर इन रूल्स ने कैसे है ना लोगों की लाइफ को अफेक्ट किया, specially during the Colonialism. Okay, तो चलो अब डिस्कस करते हैं आज के हमारे इस इंटरेस्टिंग टॉपिक को। Forest and villagers had very different ideas of what a good forest should look like. तो सर जब हम बात करते हैं फॉरेस्टर्स की, विलेजर्स की, तो सर हर किसी के पास है ना डिफरेंट आइडियाज होते हैं कि सर आखिर जो ये फॉरेस्ट है ना ये कैसा होना चाहिए। क्यों? क्योंकि सर जो विलेजर्स है ना, विलेजर्स की अपनी नीड्स होती है कि सर हमें क्या चाहिए, हमें फ्यूल चाहिए, हमें फोडो चाहिए, तो उसके अकॉर्डिंग हमें है ना एक ऐसा फॉरेस्ट चाहिए जहाँ पे ये सब अवेलेबल हो। और जब हम बात करते हैं फॉरेस्टर्स की, तो सर फॉरेस्टर्स का ये मानना होता है कि सर फॉरेस्ट के अंदर है ना डिफरेंट स्पीसीज होनी चाहिए, कई सारी वैरायटीज होनी चाहिए ट्रीज की, एनिमल्स की, ताकि सर हम ये डिस्कवर कर सके कि सर हमारी कंट्री के अंदर क्या-क्या है, कौन-कौन सी नई-नई स्पीसीज हैं। उसके अलावा हम ये देख सकते हैं कि सर हमारा जो ये नेचुरल हैबिटेट है ना आखिर ये कितना डाइवर्सिफाई है। फिर हम आगे देखते हैं villagers wanted forest with a mixture of species to satisfy different needs, fuel, fodder and leaves. जब हम बात करते हैं विलेजर्स की, तो सर है ना विलेजर्स की डिफरेंट काइंड्स ऑफ नीड्स होती है, उनका एक मिक्सचर है नीड्स का। सो सर जैसे उनकी नीड्स है फ्यूल की, फॉडर की, साथ ही साथ लीव्स की। तो जैसा कि हम जानते हैं जो फ्यूल वुड होता है ना उसका यूज किसमें किया जाता है, वुड का यूज किसमें किया जाता है, एज एन फ्यूल में किया जाता है, ताकि जो वहां की ग्रामीण महिलाएं हैं वो क्या कर सके, वो फूड को कुक कर सके। तो ऐसे में हम ये समझ सकते हैं कि सर जो फ्यूल है, मतलब सर जो वुड है उसका यूज कैसा होता था, एक एज एन फ्यूल होता था। फोडर, फोडर का जैसा हम जानते हैं यूज कैटल्स के लिए किया जाता है, और सर जो डिफरेंट काइंड्स ऑफ लीव्स होती हैं, जो हर्ब्स होते हैं, उनका यूज मेडिसिन बनाने में किया जाता था। फिर हम देखते हैं।
The forest department on the other hand wanted trees which were suitable for building ships और रेलवेज। अभी तक तो हम बात कर रहे थे सर विलेजेस की, मतलब इस पूरी स्टोरी का, इस साइंटिफिक फॉरेस्ट्री का, फॉरेस्ट के टू एस्पेक्ट्स है। क्यों? क्योंकि सर एक जगह हम देख रहे हैं कि सर इंडिविजुअल क्या चाह रहा था, विलेजर्स क्या चाह रहे थे, फिर हम डिस्कस करते हैं कि सर ब्रिटिशर्स क्या चाह रहे थे, कॉलोनियलाइज जो लोग थे ना वो क्या चाहते थे। तो हम ये समझ सकते हैं कि सर जो विलेजर्स है ना उनका तो सिर्फ इतना ही मोटिव था कि सर हमारी जो डेली नीड्स है ना वो फुलफिल हो जाए। पर जब हम बात करते हैं ब्रिटिशर्स की, ऑफिशियल्स की, तो उनका मानना यही था कि सर हमें क्या करना है कि सर हमें ज़्यादा से ज़्यादा प्रॉफिट अर्न करना है, और अगर हमें प्रॉफिट ही अर्न करना है तो उसके लिए हमें क्या करना होगा, हमें एक पर्टिकुलर टाइप ऑफ ट्री का प्रोडक्शन ज़्यादा से ज़्यादा करना होगा। अब पर्टिकुलर टाइप ऑफ ट्री का ही प्रोडक्शन क्यों करना होगा? क्योंकि सर वो ट्रीज जो है वो एज एन टिम्बर यूज की जाती थी, वो एज एन सप्लाई की जाती थी कहाँ पे सर, शिप्स और रेलवेज फैक्ट्रीज के अंदर, ताकि सर ज़्यादा से ज़्यादा शिप्स और रेलवेज की बिल्डिंग की जा सके, मतलब उन्हें बनाया जा सके और साथ ही साथ उनका रिपेयर और मेंटेनेंस भी किया जा सके। क्योंकि हम बात कर रहे हैं सर Colonialism की, मतलब हम कॉलोनियल पीरियड की बात कर रहे हैं, जब ज्यादातर जो शिप्स है ना वो किससे बना करते थे, वुड से बना करते थे, लकड़ी से बना करते थे, एक टिम्बर से बना करते थे। तो सर ऐसे में उनकी जो नीड थी ना, उनकी नीड सिर्फ इतनी थी कि सर उन्हें एक ऐसा टिम्बर चाहिए जो क्या हो, उसमें क्या क्वालिटीज हो, they needed trees that could provide hard wood. उन्हें एक ऐसी ट्रीज चाहिए थी जो है ना हार्ड वुड प्रोवाइड करे। अब ऐसा तो है नहीं कि सर अगर आप फॉरेस्ट की बात करेंगे तो फॉरेस्ट में सारी ही ट्रीज कैसी होगी, हार्ड वुड वाली होगी, नहीं होगी sir, different kinds of species होगी, और डिफरेंट काइंड्स ऑफ स्पीसीज होने के कारण, डिफरेंट वेराइटीज होने के कारण सर जो वुड है ना वो भी डिफरेंट डिफरेंट ही होगा। ऐसा नहीं कह सकते कि सर हर एक जो वुड है वो कैसा होना चाहिए, हार्ड ही होना चाहिए, ऐसा हम नहीं अज्यूम कर सकते। And were tall and straight, और साथ ही साथ टॉल होने चाहिए, स्ट्रेट होने चाहिए। So particular species like the teak and sal were promoted and others were cut. तो जो हम बात करते हैं टीक की, साल की, तो सर इन्हें प्रमोट किया गया क्योंकि सर जो टीक है, जो साल ट्रीज होती है ना वो कैसी होती है, वो हार्डवुड वाली होती है, साथ ही साथ टॉल होती है और इसी के साथ साथ वो स्ट्रेट भी होती है। तो हम ये समझ सकते हैं कि सर जो प्रमोशन चल रहा था, जो प्रमोट किया जा रहा था, वो किसको किया जा रहा था सर, टीक को और साल को। फिर हम आगे देखते हैं in forest areas people use forest product and roots, leaves, fruits and tubers for many things. जब हम बात करते हैं फॉरेस्ट एरियाज की, अब हम चलते हैं सर गांवों की तरफ, जब हम चलते हैं हमारे जंगलों की तरफ, तो सर हम ये देखते हैं कि सर जो वहाँ के रहने वाले लोग हैं ना वो फॉरेस्ट प्रोडक्ट्स को डिफरेंट थिंग्स के लिए यूज किया करते थे, डिफरेंट डिफरेंट प्रोडक्ट्स को वो यूज किया करते थे। जैसे कि हम बात करते हैं रूट की, तो सर रूट कहाँ होता है, प्लांट के नीचे होता है। तो सर उस प्लांट के नीचे वाले रूट का भी वो यूज किया करते थे, लीव्स का यूज किया करते थे, फ्रूट्स का, ट्यूबर्स का, सबका यूज किया करते थे, ताकि सर वो अपनी जो लाइफ है ना उसको सस्टेन कर सके, उसको और अच्छा बना सके, उसे कंफर्टेबल बना सके।
Fruits and tubers are nutritious to eat. तो सर जब हम बात करते हैं फ्रूट्स की, तो सर फ्रूट्स के अंदर डिफरेंट काइंड्स ऑफ क्या होते हैं, न्यूट्रिशन होते हैं, इसलिए उसमें कई सारे न्यूट्रिशियस मिलते हैं। फिर हम देखते हैं specially during the monsoon before the harvest has come in. जब हार्वेस्ट नहीं हुआ होता, जब हार्वेस्ट होने ही वाला होता है, उससे जस्ट पहले है ना लोग ज्यादा से ज्यादा फ्रूट्स को कंज्यूम किया करते थे सर, ताकि ज्यादा से ज्यादा हम क्या कर सके, न्यूट्रिशन भी ले सके और साथ ही साथ हमारे हार्वेस्ट के ऊपर, हमारे कल्टीवेशन के ऊपर भी इतना लोड ना पड़े। अब हम बात करते हैं आगे, herbs are use for medicine. Herbs का यूज किसके लिए किया जाता था, मेडिसिन बनाने के लिए किया जाता था। Wood for agriculture implement like the yokes and ploughs, bamboo makes excellent fences is also used to make baskets and umbrellas. ये है ना यूज किए जाते थे, ये सब प्रोडक्ट्स है ना वो ऐसे यूज किए जाते थे जैसे हम समझ सकते हैं कि सर जो एक हम बात करते हैं फॉरेस्ट पीपल की, तो सर उनके लिए है ना जो फॉरेस्ट है वो बहुत ही ज्यादा जरूरी था, क्योंकि उनकी जो भी नीड है, डेली नीड्स है, उनको कौन सेटिस्फाई कर रहा है, उनको सर ये फॉरेस्ट ही सेटिस्फाई कर रहे हैं। तो ऐसे में सर जो एग्रीकल्चर है, एग्रीकल्चर के लिए योक्स बनाए जाते थे, प्लग्स करने के लिए बनाए जाते थे, साथ ही साथ बैम्बूज जो है वो किसके लिए बनाए जाते, किसके लिए यूज किए जाते थे, वो फेंसेस बनाने के लिए वो यूज किए जाते थे। फिर हम बात करते हैं dried scooped out gourd can be use as a portable water bottle. तो सब पोर्टेबल वाटर बॉटल भी बनाई जाती थी किससे, स्कूप्ड आउट गॉड से। फिर हम आगे देखते हैं तो ऐसे हमें ये समझ में आता है कि बच्चों की जो लोग थे ना वहाँ के, उनके लिए बहुत ही ज्यादा जरूरी थे उस टाइम के forest. Almost everything is available in the forest. Leaves can be stitch together to make disposable plates and cups. जब हम बात करते हैं कि सर कौन कौन से प्रोडक्ट्स, तो अभी तो हमने कुछ प्रोडक्ट्स देख ली, मेडिसिन वगैरह देख लिए, उसके अलावा प्लेट्स की बात करते हैं, कप्स की बात करते हैं, सियादी भोनिया वेहली की बात करते हैं, creeper can be use to make ropes, तो उनका जो यूज है वो रोप्स बनाने में भी किया जाता था। साथ ही साथ thorny bark of the samu silk cotton tree is use to get vegetables. और साथ ही साथ हम क्या बनाते थे, ग्रेड भी बनाया करते थे, किसके लिए, वेजिटेबल्स के लिए। कहाँ से ये प्रोडक्ट हमें कहाँ से मिल रहे हैं, ये सारे के सारे हमें फॉरेस्ट से मिल रहे हैं। Oil for cooking and to light lamps can be pressed from the fruit the mahua tree. तो हम बात करते हैं ऑयल की, तो सर जो ऑयल है, कुकिंग ऑयल है, वो भी हमें कहाँ से मिल रहा था, फॉरेस्ट से ही मिल रहा था। पर जो ब्रिटिश ऑफिशियल्स है ना वो यही चाहते थे कि सर जो फॉरेस्ट का यूज है वो इंडियंस ना करे। तो आप समझ सकते हैं कि सर इतने सारे प्रोडक्ट्स हमें मिल रहे थे और ब्रिटिशर्स ने क्या कहा, ब्रिटिशर्स ने कई सारे रूल्स लाए और उन्होंने डायरेक्टली इंडियंस को कह दिया कि सर अब आप क्या है ना इन फॉरेस्ट में नहीं जा सकते, आप इन प्रोडक्ट्स का यूज नहीं कर सकते। फिर हम देखते हैं आगे, the forest act mean severe hardship for villagers across the country. जब हम बात करते हैं फॉरेस्ट एक्ट की, तो सर फॉरेस्ट एक्ट के अंदर हमने ये देखा था कि सर जो इंपॉर्टेंट फॉरेस्ट है उन्हें रिजर्व फॉरेस्ट बता दिया गया, प्रोटेक्टेड फॉरेस्ट बताया गया और साथ ही साथ फॉरेस्ट बता दिया गया। तो ऐसे में हम ये समझ सकते हैं कि सर उन्होंने कैटेगराइज कर दिया था फॉरेस्ट को। जो रिजर्व फॉरेस्ट होते थे उनके अंदर कोई भी इंडियन नहीं जा सकता था और साथ ही साथ जो प्रोटेक्टेड और जो कंजर्व फॉरेस्ट होते थे उनके अंदर इंडियंस जा सकते थे, पर सर उनके लिए भी उन्हें परमिशन चाहिए होती थी। अब ऐसे में जैसे ही फॉरेस्ट एक्ट हमारे सामने आता है, इंडियंस के सामने आता है, तो सर पूरी कंट्री के अंदर ही लोगों के सामने एक सीवियर हार्डशिप आ जाती है। उनके है ना रहने के लिए, उनके लाइफ को सर्वाइव करने के लिए कई सारी मुश्किलें उनके सामने आ जाती है। After the act, all their everyday practices and cutting wood for their houses, grazing their cattle, collecting fruits and roots, hunting and fishing became illegal. जब हम बात करते हैं इस एक्ट की, तो सर इस एक्ट के कारण क्या हुआ, जो वो हाउसेस बनाने के लिए जो वुड लाया करते थे, ग्रेजिंग के लिए अपने कैटल को लेके जाया करते थे, फ्रूट्स कलेक्ट किया करते थे, साथ ही साथ हंटिंग किया करते थे, फिशिंग किया करते थे, ये सारी की सारी एक्टिविटीज कैसी हो गई थी, इलीगल हो गई थी। ब्रिटिशर्स ने कहा कि सर ये सारी एक्टिविटीज क्या है, इलीगल है। लीगल एक्टिविटी क्या है, जो हम प्लांटेशन अब आगे करने वाले हैं वो क्या है, वो लीगल है। तो ऐसे में हम ये समझ सकते हैं कि सर ब्रिटिशर्स ने हमें है ना इनडायरेक्टली क्या किया था, हमें बहुत ज्यादा एक्सप्लॉइट किया था। क्यों किया था, क्योंकि सर हम ये देख सकते हैं डायरेक्टली उन्होंने ऐसा कुछ भी नहीं कहा कि सर हम है ना हम इन फॉरेस्ट को है ना कंजर्व कर रहे हैं। उनका मेथड यही था कि सर हम ये बताना चाह रहे हैं कि हम है ना फॉरेस्ट को कंजर्व कर रहे हैं, अगर आपके हाथों में हमने फॉरेस्ट को दे दिया ना तो आप इसको पूरा का पूरा डिस्ट्रॉय कर दोगे। पर जब हम बात करते हैं ब्रिटिशर्स की, उनकी प्रैक्टिसेस की, तो हम ये देखते हैं कि सर वो क्या करते हैं, सारे फॉरेस्ट को ही हटा देते हैं और उसकी जगह पर्टिकुलर ट्रीज को वहां पे ग्रो करना वो शुरू कर देते हैं। People are now forced to steal wood from the forest. अब लोगों के पास और कोई रास्ता नहीं बचा था सिवाय किसका, स्टीलिंग का। मतलब अब लोग चोरी करने लग गए थे वुड्स की, क्योंकि सर है ना फॉरेस्ट के अंदर जाने का उनके पास परमिशन हुआ नहीं करता था, तो वो क्या करते थे, वो कई सारे तरीके निकाला करते थे ताकि वो सर है ना वुड को कलेक्ट कर सके। फिर हम आगे देखते हैं, and if they were caught, अगर वो पकड़े जाते, they were at the mercy of the forest guards who would take bribe for them. और जब हम बात करते हैं उनके पकड़े जाने की, तो सर कई बार ऐसा भी देखा जाता था उन्हें कई साथ कई सारी सीवियर पनिशमेंट भी दी जाती थी, या फिर कई बार जो मैनेजमेंट था वो क्या करता था, वो ब्राइब ले लिया करता था। करप्शन का हमें कुछ सीन यहाँ पे देखने को मिल जाता था। अब ऐसे में सर जो ब्राइब होती थी ना वो उनके लिए फिक्स हो चुकी थी। वुमन वो collected fuel wood were specially worried. अब ऐसे में वुमेन्स के सामने बहुत बड़ी समस्या आ खड़ी हुई थी। क्यों हो गई थी, क्योंकि सर अब है ना वो जो फ्यूल कलेक्ट करती थी, वो जो फ्यूल वुड कलेक्ट किया करती थी, अब वो वहां पे कैसे कलेक्ट करती। It was also common for police constable and forest guard to harass people by demanding free food from them. जब हम बात करते हैं पुलिस की, कांस्टेबल की, फॉरेस्ट गार्ड की, तो ये देखा जाता था अक्सर कि वो लोगों से क्या डिमांड करते थे, फ्री फूड की डिमांड किया करते थे, ताकि वो क्या कर सके, ताकि वो फ्यूल वुड को कलेक्ट कर सके। तो ऐसे में सर उनकी जो कंडीशन है वो बहुत ही ज्यादा सीवियर हो जाती है। तो हमें ये समझ में आता है कि सर जो साइंटिफिक फॉरेस्ट्री थी उसका हमारे जो लोग थे, हमारे जो इंडियंस थे, उनका उस Colonialism टाइम पीरियड के अंदर क्या उनके ऊपर इंपैक्ट पड़ते हैं। तो बच्चों ऐसे ही इंटरेस्टिंग वीडियोस के लिए जुड़े रहिए Scoreshala के यूट्यूब चैनल से। Thank you.